दोस्तों नमस्कार तिलका मांजी भागलपूर इन्वासिटी चार फरबरी 2022 की टूडे न्यूज में आप सब का स्वागता और हमां सकीन पर आज़ चुके हैं यहां पर जो इन्फूमेशन सामने है वह भी बहुत मातपून और खास है क्यूंकि बिस्विद्याले नहीं जारी दिया गया है तो यह जो न्यूज है यह भी खास और मातपून हो जाती है दोस्तों यहां पर थोड़ा जूम करता हूं और आप साफ्टों पर देख पारंगे तिलका मांजी भागलपूर इन्वासिटी में बुद्भार को हुए सिनेट की बैठा के में सदास्यों ने पीच जो एक्जाम हुई थी उसकी रिजल्ट जारी कर दिया गया है और पर एक चांदियां तक डॉक्टर अरून कुमासी ने कहा है कि रिजल्ट विस्विद्याले के वेफसाइड पर अपलोड कर दिया गया है अस्टुडेंट विस्विद्याले के वेफसाइड पर जाकर कर रि बिड़ चुका लेकिन अब तक रिजल्ट जारी नहीं किया गया प्रकासित नहीं किया गया इधर- उदर भटक रहे हैं एसको इसा उन्होंने कहा है अफ परिक्षनियन तक से मिलने पर एस्टूर्टों ने कहा है कि एक से दो दिन में रिजल्ट जारी कर दिया जा dura तो यहाँ जो डिटेस जो जनकारी सामने आ रही है यह भी मातपूर्ण और खास हो जाती है क्योंकि सभी लोग एक साथ नहीं है इस बज़ा से थोड़ा दिखते हैं आ रही है नेक्स्ट आप देख पारें मनु विज्ञान विस्टाई के कई छात्रों को दूसरे पेपर में जीरो से दस नमबर मिले हैं तो यहाँ पर जो डिटेस है यह भी मातपूर्ण है तिलका मांज भागपूर इंभासिटी में जारी परिक्षा के पढ़ना में गरबरी को लेकर के आरोफ भी लग रहा है अस्टूडेंटों को दौरा जो कि कहा जा रहा है कि छातों को दूसरे पेपर में जीरो से लेकर के सव सोरी दस नमबर तक अंक दिये गए हैं तो यहाँ जो इन्फरमेशन ने भी मातपूर्ण है और चली इसी थोड़ा से मैं मार्किंग कर देता हू और यहाँ पर आप साब तो पर देख पाँगे पथम पेपर अब्जेक्टिव में 40 नमबर से अधिक आए उन चातर चातराओं ने बतलाया कि पथम पेपर की परिक्षा ओमर सीट पर हुई इसमें नमबर कम आ सकता है या माना जा सकता है लेकिन दूसरे पेपर की जो परिक पारतियों के साथ में जबूर किजिएगा आते हैं नेक्स इन फ्रमेशन में दोस्तों आप यहां पर देख पार नगे तीन वह पांच वर्सी यह ला परिक्षा का रिजल्ट परकासित जो कि तिलका माजी भाकर पूर इंभर्सिटिट्र ने ला परिक्षा का रिजल्ट जा परिक्षा जान तक डाक्टर अरून कुमासी ने बतलाया कि रिजल्ट ला कॉलेज को भेज दिया गया है सेसला के समेस्टर के परिक्षा का रिजल्ट त्यार करने के लिए परकिरिया उसकी चल रही है तो यह जो इन्फॉमेशन थी यह भी मादबूर और खास थी तो चलते आप देख पारेंगे परिक्षा विभाग में चातों को मिले सुब्धा इसको लेकर के भी खबरें हैं तो यहां पर इस देख पारेंगे चातों की नबेपातिसर समस्याओं का निराकरण परिक्षा विभाग के पास है मगत तिलकामाजी भाकर पूर इनवरसिटी एनिटी का परिक्षा विभाग काफी लचर है तो यह भी इनफरमिशन महत्पूर्ण हो जाती है और अस्टुडियन्टों के लिए जो भी हो सके इनिवरसिटी को करना चाहिए यहां पर कहा जा रहा है सत्र दो हजारा सत्र दो हजार बीस से 21 में 444 लाग से जो रासी थी सत्र दो हज 223 में 10 क्रोर 68 लाख का आई परिक्षा विभाग से हुआ है तो यहां जो डीटेल से जनकारें जो सामने आ रही यह भी मातपूर्ण और खास हो जाती है आप सभी स्टुडियन्टों को इस वीडियो को शेयर कर देजेगा और तिल्कमान जी की जो भी अपडेट आती है वो टेलिग्राम के उपर अफलोड कर दिया जाता है जाकर कि वहां से भी डाउनलोड कर सकते है पेपर कर टिंगों को या फिर वीडियो के माद्यम से भी जनकारें प्राप्ट कर सकते हैं तो आज के डिट के जो भी अपडेट थी हमने आपके साथ में साधा किया और यहां पर वीडियो को लाइक से कमेंट सब्सक्राइब कर दिजेगा तो दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट इंफ्रमेंस के साथ में नेक्स्ट वीडियों थेंक्यू